hello doston namaskar. आज मैं आपको बेहद ही खूबसूरत सर्दियों में फ्लावरिंग करने वाला एक प्लांट दिखा रही हूँ। और ये है दोस्तों poinsettia का plant, जो अपने आप में ही बेहद खूबसूरत प्लांट है। इसकी कई कलर वैरायटी आती है दोस्तों। ये पिंक है, इसकी रेड है, वाइट है और इसमें कई, इसमें और भी वैरायटी कलर की आती है। तो ये अपने आप में ही बेहद ही खूबसूरत प्लांट है दोस्तों। देखिए इसकी वेरीगेटेड पत्तियों वाले भी काफ़ी खूबसूरत फ्लावर प्लांट मिलते हैं। तो दोस्तों ये जो प्लांट है नर्सरियों में आसानी से मिल जाता है और सर्दियों में ही ये प्लांट आपको देखने को मिलेगा। ये करीब दोस्तों 150 से लेकर 300 तक इस प्लांट की कॉस्ट होती है और ये नर्सरी में आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं। तो दोस्तों जब हम इसे नर्सरी से लेके आएँ तो इसकी केयर कैसे करें और कौन सा fertilizer इसमें डालें, मिट्टी कैसे तैयार करें, पानी कितना दें, कहाँ रखें, तो ये सारी बातें हम करेंगे। चलिए दोस्तों, जब हम इसे नर्सरी से लेके आते हैं तो इसको एकदम आप रिपोर्ट ना करें। कुछ दिन के लिए दोस्तों इसे आप ऐसे ही रहने दें और उसमें पानी देते रहें। तो थोड़े दिन के बाद दोस्तों, हफ्ते दस दिन के बाद आप इसको दूसरे गमले में ट्रांसफ़र करें। और मिट्टी जब आप तैयार कर रहे हैं दोस्तों, मिट्टी इसके लिए वेल्डन तैयार करें। वेल्डन मिट्टी में दोस्तों 40 परसेंट गार्डन सॉइल, तीस परसेंट सैंड और तीस परसेंट इसमें कंपोस्ट मिलाएं। कंपोस्ट के साथ दोस्तों नीम की खली इस प्लांट में अवश्य मिलाएं। नीम की खली दोस्तों प्लांट के लिए एक औषधि का काम करती है, वो एक फंगिसाइड भी है और पौधों का एक टॉनिक भी है। तो इस ढंग से हम मिट्टी तैयार करें। मिट्टी तैयार करने के बाद दोस्तों जब भी हम प्लास्टिक पॉट में लगा रहे हैं या फिर हम उसे मिट्टी के गमले में लगा रहे हैं तो ड्रेनेज होल का विशेष ध्यान रखें। ड्रेनेज काफ़ी अच्छा होना चाहिए, जिससे कि हम पौधे में पानी डालें तो पानी तुरंत बाहर निकल जाए और पानी गमले में स्टोर ना हो। इसके बाद दोस्तों जैसे ही हम उसे पॉलीथीन बैग में लेके आए हैं या हम किसी पॉट में लेके आए हैं नर्सरी से, तो हम उसे आराम आसानी से बाहर निकाल कर उसे एज it is ऐसे ही लगा दें। उसकी रूट को डिस्टर्ब ना करें। अगर आप उसकी रूट हिला देंगे या इधर उधर हो जाएगी उसकी तो प्लांट ख़राब होने का डर रहता है। तो आप इसको ऐसे ही ट्रांसफ़र कर लें। उसके बाद दोस्तों जब हमने कर लिया है, पौधा लगा लिया है, तो उसमें पानी गमले में भर दें। और गमले में पानी इतना देना है दोस्तों कि मॉइस्चर हमेशा बना रहे, मिट्टी सूखने ना पाए। अगर मिट्टी आपके गमले की सूख गई है तो पौधा ख़राब हो जाएगा, क्योंकि इसको मॉइस्चर ज़्यादा पसंद है। तो इस ढंग से इस प्लांट को हम रिपोर्ट करें। जहाँ तक दोस्तों इस प्लांट को पानी के और रोशनी की बात हम करें धूप की, तो इस प्लांट में दोस्तों सनलाइट इसको ऐसी जगह पर रखना है जहाँ पर सुबह की हल्की धूप आती हो तीन चार घंटे की। दिन भर की दोपहर की धूप में इसको तेज़ धूप में नहीं रखना है और इसको सुबह की धूप में, हल्की धूप में इस प्लांट को चाहिए, ऐसी जगह पर आप रखें। जहाँ तक पानी की बात है दोस्तों, पानी भी इस प्लांट को चाहिए, मॉइस्चर हमेशा बना रहे, इस ढंग से आप पौधे में पानी डालिए। दोस्तों जब आप इस प्लांट को लेकर आते हैं तो उसकी केयर भी बहुत इसकी करनी पड़ती है। काफ़ी डेलिकेट प्लांट है और एकदम ख़राब भी हो सकता है, क्योंकि इसमें एकदम फंगस सी लग जाती है और ख़राब हो जाता है ये प्लांट। तो बहुत ही इसकी केयर करनी होती है। और ये सितंबर, इसका जो टाइम पीरियड होता है दोस्तों, सितंबर से लेकर अप्रैल तक होता है। नवंबर आते आते दोस्तों इसमें थोड़ा सा कलर शुरू हो जाता है और नवंबर से इसमें कलरफुल पत्तियां बनने लगती हैं, जो पूरी सर्दियों भर कलरफुल ये प्लांट बना रहता है और मार्च तक इसकी पत्तियां ऐसे ही बनी रहने रहती हैं, फिर धीरे धीरे पत्तियां झड़ने लगती हैं। तो दोस्तों आप अप्रैल आते आते इसकी कटिंग कर सकते हैं। आप इसकी जितनी ज़्यादा कटिंग करेंगे उतना ये प्लांट घना हो जाएगा, जितनी इसमें स्टेम निकलेगी उतना ही ये खूबसूरत दिखाई देगा। तो अप्रैल में आप इसकी कटिंग कर दें। कटिंग करने के बाद दोस्तों आप इसे एक सेमी शेड में रखें, ऐसी जगह रखें जहां डायरेक्ट सनलाइट में इस प्लांट को ना रखें और सेमी शेड में इस प्लांट को रख दें। तो फिर सितंबर आते आते ये फिर अपनी ग्रोथ शुरू हो जाएगी और फिर से कलरफुल पत्तियां इसकी बनने लगेंगी। तो इस बात का इस प्लांट में विशेष ध्यान रखना है। दोस्तों जब इस प्लांट को हम लेके आते हैं तो इसकी जो कटिंग हम काट रहे हैं तो कटिंग इसकी आप आसानी से लगा सकते हैं। कटिंग आप इसकी जब भी लगाएं दोस्तों, नॉर्मल मिट्टी में लगाएं या आप सैंड में लगाएं, तो इस बात का विशेष ध्यान रखें कि मॉइस्चर उसमें बना रहे या कोकोपीट मिलाकर मिट्टी तैयार करें और उसमें इसकी कटिंग लगा लें, तो ये इसकी कटिंग आसानी से लग जाती है। परंतु मॉइस्चर बना रहना चाहिए। पानी ओवर वाटरिंग करेंगे तो इसकी कटिंग सड़ जाती है, सूख जाती है, तो ख़राब भी होने का डर रहता है। तो ये कटिंग से बहुत आसानी से हो जाता है। एक प्लांट से आप इसके कई प्लांट बना सकते हैं। जहाँ तक दोस्तों इसको कंपोस्ट की बात करें, फर्टिलाइज़र की बात करें, तो दोस्तों इतना इसको फर्टिलाइज़र की इतनी आवश्यकता नहीं है। केवल आप गुड़ाई करके समय समय पर इसमें गोबर की खाद इस प्लांट में डालते रहें और इसको दो तीन बार आप इसको जिस समय फ्लावरिंग का समय होता है तो इसको गुड़ाई करके आप, अगर आपके पास पत्तियों से बनी हुई खाद है तो आप इसमें दीजिए तो ये प्लांट हमेशा बना रहेगा। और इसमें समय समय पर आप इसमें जब से मैं खाद देते हैं तो उस समय आप थोड़ी सी नीम की खली भी अपने प्लांट में डालें तो ये प्लांट आपका सेफ रहेगा। इस ढंग से आप इस प्लांट की केयर करें। और ये देखिए दोस्तों, इसके जो ये पत्तियाँ होती हैं ये हरी ग्रीन होती हैं और ज़्यादा धूप में रखने से जो इस पत्तियों में कलर आया हुआ है ये कलर नहीं आता है और ये हम ज़्यादा हरी बनी रहती हैं। तो इस ढंग से इसको ऐसी जगह पर रखना है, डार्क जगह पर रखना है और सुबह की हल्की धूप देनी है और इसको डायरेक्ट सनलाइट में इस प्लांट को नहीं रखना है। तो देखिए दोस्तों, कितना खूबसूरत प्लांट दिखाई दे रहा है। Thank you.